हाय दोस्तों, T for शान में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप Google की search history को आप अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे आप Delete कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने Google पे कुछ भी सर्च किया है और आप चाह रहे हैं उसको Delete करना, या फिर कोई भी वेबसाइट पे आपने जाके वीडियो वगैरह डाउनलोड किया है और आप चाह रहे हैं कि उसकी हिस्ट्री कैसे आप search history को Delete कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे Google का सर्च बार आपको दिख रहा होगा, इसमें क्लिक करके आपने कोई भी चीज़ यहाँ पे डाउनलोड किया और यहाँ पे ये जो सर्च जो आप करते हैं यहाँ पे सेव होकर के रह जाता है। तो इसको आप चाहते हैं कि Delete करना, या फिर बहुत सारा आपके पास हिस्ट्री हो चुका है और आप चाह रहे हैं उन हिस्ट्री को Delete करना, तो कैसे करेंगे? उसके लिए क्या करना है आपको, अपना सबसे पहले तो Google का सर्च बार ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज खुलता है। अब यहाँ पे आपको सबसे नीचे जाना है। सबसे लास्ट में जब जाएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है मैनेज हिस्ट्री लिखा हुआ। तो जो मैनेज हिस्ट्री लिखा हुआ है दोस्तों, इसमें हम क्लिक कर लेंगे। जैसे हमने मैनेज हिस्ट्री में क्लिक किया, अब ये पेज इस तरीके से खुलता है। अब यहाँ पे आपको आना है नीचे, और नीचे आने के बाद यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे सर्च बार है और उसके जस्ट नीचे यहाँ पे आपकी सारी हिस्ट्री, यानी कि ग्यारह नवंबर को आपने क्या-क्या सर्च किया, कौन कौन से वेबसाइट पे आप गए, सारा डिटेल आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि, कि कौन कौन से वेबसाइट पे आपने विजिट किया, कि कहाँ लॉगिन किया, सारा चीज़ आपको वन बाय वन करके आपको दिख जाएगा। आपने YouTube पे क्या सर्च किया, सारा चीज़ आपको दिख जाएगा। कौन सा आपने इमेज, फोटो, वीडियोस डाउनलोड किया, वो सब दिखेगा। ओके, तो अब हम चाह रहे हैं कि इसकी हिस्ट्री कैसे Delete करते हैं। तो यहाँ पे Delete का जो ऑप्शन है ना दोस्तों, पहले तो आप ए वन बाई वन करके यहाँ से कट वाला जो ऑप्शन है इसमें क्लिक करके आप वन बाई वन करके आप कर सकते हैं Delete. ओके, लेकिन अब आपके पास बहुत सारा हिस्ट्री है तो उसको कैसे करेंगे? उसको करने के लिए यहाँ पे Delete का ऑप्शन है, इसमें हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि Delete टुडे, यानी कि आज की हिस्ट्री Delete करना चाहते हैं। तो अगर आपने आज जो भी चीज़ सारा सर्च किया है, जो जो वेबसाइट पे जा करके, वो आज का Delete करने के लिए इसमें क्लिक करेंगे। अगर आप Delete कस्टम रेंज यानी कि कुछ महीनों को Delete करना चाहते हैं या कुछ हफ्तों की, आ, कुछ वीक की, तो यहाँ पे इसमें क्लिक करके आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि कितना तारीख से कितना तारीख तक आप हिस्ट्री को Delete करना चाहते हैं। लेकिन अब हम चाहते हैं कि सारा हिस्ट्री Delete करना, तो Delete का जो ऑप्शन है इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद Delete ऑल टाइम लिखा हुआ है यहाँ पे थर्ड नंबर पे, तो इसमें हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आया कि टू प्रोडक्ट सेलेक्टेड है। यहाँ पे फर्स्ट है कि इमेज सर्च, यानी कि जो भी आपने इमेज सर्च किया है और फिर जो भी आपने Google पे जा कर के सर्च किया है, गूगल सर्च बार से जो भी आपने वेबसाइट वगैरह पे सारा गए हैं वो, तो यहाँ पे सारा चीज़ हमने दोनों टिक कर दिया, जो कि इमेज सर्च और फिर Google वाला सर्च। ओके, अब यहाँ पे नेक्स्ट का जो बटन है इसमें हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज आया है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि कंफर्म you, confirm delete करने के लिए एक बार आपको कंफर्म करना है, तो यहाँ पे Delete में Delete का नीचे ऑप्शन है, इसमें हम क्लिक कर लेंगे।
तो यहाँ पे यहाँ पे डिलीशन कंप्लीट हो गया हमारा। अब यहाँ पे गॉट it में क्लिक करेंगे। अब हम चलेंगे बैक और यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं बाहर आना है आपको। बाहर आने के बाद उसके बाद आपको थोड़ा सा यानी कि पाँच मिनट का वेट करना है। यहाँ पे सारा हिस्ट्री Delete होने में कम से कम पाँच से दस मिनट का वक्त आपको लग सकता है। नहीं तो आपको डायरेक्टली यहाँ पे फिर क्लिक करके देखेंगे तो शायद आपको हिस्ट्री दिख सकती है। लेकिन जब आप पाँच से दस मिनट वेट कर लेंगे तो उसके बाद आप देख सकते हैं मेरा सारा हिस्ट्री जो है वो बिल्कुल Delete हो गया है। देखिए सारा हिस्ट्री ये सब जो Google पे जो रिकमेंड किया जा रहा है वो सब ये यहाँ पे दिख रहा है। बाकी मेरा सारा हिस्ट्री Delete हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप Google के search history को Delete कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।